Rajasthan बाबा जाहरवीर का जन्म स्थल, आपको पूरी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में, आप कैसे कैसे आ सकते हो यहाँ पे। बाबा जाहरवीर का जो जन्म हुआ था ददरेवा गांव में हुआ था। ये सादलपुर से करीब में है, यहाँ से रेलवे स्टेशन, इसका निकट जो रेलवे स्टेशन है सादलपुर है, ददरेवा गांव का। आ सकते हो आप ट्रेन से भी, और सादलपुर से आपको यहाँ आने के लिए बस मिल जाएगी, टैक्सी मिल जाएंगी, रिक्शा मिल जाएंगी आने के लिए। ददरेवा गांव देख सकते हो, आपको ददरेवा गांव दिखा रहा हूँ, बाबा जाहरवीर का जन्म स्थल, यानी कि वहाँ भी लेके चलेंगे आपको जहाँ पे उनका जन्म हुआ था, जाहरवीर गोगा जी का जन्म स्थल। और ये आप देख रहे हो ये उनका महल है बाबा जाहरवीर का। अब चलते हैं महल के अंदर की ओर, दिखाएंगे आपको जहाँ पर उनका जन्म हुआ था बाबा जाहरवीर का। फिलहाल हम पहुँच चुके हैं, ऊपर भी देखो लिखा हुआ है सामने जन्म स्थल, गोगा जी का जो जन्म हुआ था यहीं पर हुआ था ददरेवा में। ये आपको दिखा रहा हूँ दृश्य, कितना सुंदर दृश्य है। फिर इसके बाद चलेंगे हम जहाँ पे गोरख गंगा है, ले चलते हैं आपको गोरख गंगा की ओर, जहाँ पे खीर बनती है, यानी कि गोरख गंगा के पानी से ही खीर बनती है। देख रहे हो आप, जितने भी भक्तजन आते हैं ये सब खीर बना के जाते हैं यहाँ पे, प्रसाद के रूप में खाते हैं इस खीर को। आप देख रहे हो गोरख गंगा के पानी से ही बनी है ये खीर। काफ़ी भक्तजन हैं ये, सभी भक्तजन जो आए हुए हैं यहाँ पे दर्शन करने आए हैं बाबा जाहरवीर के गांव में ददरेवा में। आप भी आ सकते हो, काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहती है यहाँ पे, आप देख रहे हो ददरेवा गोरख गंगा का दृश्य दिखा रहा हूँ आपको। बहुत ही प्राचीन इतिहास है इस जगह का, कई सालों पुराना इतिहास है यहाँ पे। यहाँ पे गुरु गोरखनाथ बाबा ने तपस्या भी करी है यहाँ पे, उसके बारे में आपको पूरी जानकारी बताएंगे आज हम। पूरी वीडियो लास्ट तक देखें और कहाँ से देख रहे हो आप हमारी वीडियो, चैनल पे हो नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और कमेंट करते रहें। और कहाँ से देख रहा हूँ और कोई भी जानकारी चाहिए आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल से तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं, उसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। गोरख टिल्ला और गोगा मेडी मंदिर के बारे में भी आपको पूरी जानकारी मिलेगी, कैसे कैसे आ सकते हो आप। तो फिलहाल देख सकते हो, आपको दिखा रहा हूँ ददरेवा गाँव, ये कितना सुंदर दृश्य है यहाँ का। इसके बाद चलते हैं अब जहाँ पे गुरु गोरखनाथ बाबा ने तपस्या करी थी, वरदान दिया था माता काछल और बाछल को। ले चलते हैं आप उधर की ओर, देख सकते हो फिलहाल हम पहुंच चुके हैं गोरख टिल्ला मंदिर पे। ये भी ददरेवा में है और देख सकते हो आप यहीं पे तपस्या करी थी नौलख के बाग में जो बाबा गुरु गोरखनाथ ने, उसके बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। ये जो है बाबा जाहरवीर से घर यानी कि महल से करीबन 500 मीटर दूरी पे है ये नौलख का बाग। फिलहाल बाग तो नहीं है, अब जा ये मंदिर बन चुका है यहाँ पे गोरख टिल्ला मंदिर आपको दिखा रहा हूँ। ये मेन गेट एंट्री पॉइंट, ये मंदिर के पास की दुकानें हैं, गोरख टिल्ले के मंदिर के पास की, गोरख टिल्ला बोलते हैं इस जगह को, यानी कि बाबा गुरु गोरखनाथ ने यहाँ पर तपस्या करी थी और यहीं पे वरदान दिया था माता काछल और बाछल को। माता काछल को उर्जन सृजन हुए थे और माता बाछल को जाहरवीर गोगा जी हुए थे। और देख सकते हो अंदर का कितना सुंदर दृश्य है यहाँ पे मंदिर का आपको दिखा रहा हूँ मैं। ये नौलख के बाग का दिखा रहा हूँ आपको, नौलख का बाग कट चुका है फिलहाल, यहाँ पे मंदिर बन चुका है। और ले चलते हैं आपको अंदर की ओर, दर्शन भी कराते हैं। जय बाबा के लिखते रहें कमेंट बॉक्स में। जय बाबा गुरु गोरखनाथ। प्रवेश द्वार ले चलते हैं आपको मंदिर की ओर, अंदर की ओर। जय बाबा गुरु गोरखनाथ लिखते रहें कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों कोई और भी आपको जानकारी चाहिए तो हम आपको बता सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताना। और काफ़ी अच्छा लगता है जब कोई आप चीज़ पूछते हो हमसे कमेंट बॉक्स में लिख के, तो काफ़ी अच्छा लगता है कि यानी कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक और कमेंट भी करते रहें। फ़िलहाल आपको दिखा रहा हूँ मैं नौलख का बाग, ये यहीं पे बाबा गुरु गोरखनाथ ने तपस्या करी थी। ये मैन धुना ये है, देख सकते हो सामने बाबा गुरु गोरखनाथ का मैन धुना। यहीं पे वरदान दिया था माता काछल और बाछल को, उर्जन सुरजन भी यहीं से वरदान दिया था, यहीं यहीं से हुए थे, देख सकते हो आप। और फिलहाल पहुँच चुके हम पीछे की ओर, आपको दिखा रहा हूँ मैं ये पास का। यहीं पे कुछ भक्तजन आए हुए हैं जो भंडारा कर रहे हैं नौलख के बाग में। और कितना सुंदर दृश्य है, देखो नौलख के बाग का आपको दिखा रहा हूँ मैं, ये अद्भुत नज़ारा है। और काफ़ी प्राचीन इतिहास है यहाँ का। ये पहले यहाँ पे बहुत बड़ा नौलख का बाग था जो गुरु गोरखनाथ के बाबा के आने से पूरा हरा भरा हो ग-, हो गया था। सभी पेड़ सूख चुके थे, कई सालों से बारिश नहीं हुई थी, तो उनके आने से यहाँ पे बारिश हुई थी। बारिश होने के बाद फिर पूरा नौलख का बाग हरा हो गया था। ये ददरेवा गांव के आपको भी दिखा रहा हूँ, सामने नौलख का बाग था। फिलहाल नौलख का बाग कट चुका है, दूर तक ग्राउंड ग्राउंड आप देख रहे हो, जहाँ तक भी कैमरे की निगरानी में आप देख सकते हो, दूर तक कैमरा जहाँ तक कवर कर रहा है वहाँ तक ही सब कुछ ग्राउंड है पूरा। ये पूरा नौलख का बाग था। ये कहीं कहीं पे जगह जगह पे एक दो पेड़ खड़े हैं फिलहाल अभी, बे अभी छोटे छोटे कुछ बड़े पेड़ हैं, आप देख सकते हो। नौलख का बाग इसी जगह को बोलते हैं। और मेले के टाइम पे यहीं पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहती है, सभी यात्री यहीं पे आते हैं, उनकी गाड़ियाँ यहीं पे खड़ी होती हैं। नौलख के बाग में आपको दिखा रहा हूँ मैं ददरेवा गांव। गुरु गोरखनाथ बाबा ने यहीं पे तपस्या करी थी ददरेवा में, यानी कि जो वरदान दिया था माता काछल और बाछल को, दो पुत्रों का वरदान दिया था माता काछल को और एक पुत्र का वरदान दिया था बाबा जाहरवीर जो पैदा हुए थे माता बाछल से। और देख सकते हो आप <clears throat> ये आपको दिखा रहे हैं हम ददरेवा गांव की पूरी जानकारी। और फिलहाल चलते हैं गांव के अंदर की ओर, दिखाते हैं कैसा है गांव। और गांव की आपको मैं लाइव अपडेट दिखा रहा हूं, देख सकते हो आप। ये दृश्य ये देख रहे हो आप गांव का 2024 का ये दृश्य दिखा रहा हूं आपको मैं, देख सकते हो आप ददरेवा गांव क्या अपडेट है फिलहाल गांव की, वो दिखा रहा हूं आपको, देख सकते हो ये। और दोस्तों चैनल पर नए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और कमेंट करते रहें ताकि आपके दोस्तों में ये जानकारी पहुंचे तो उन्हें भी वीडियो शेयर कर दें। ये दिखा रहा हूँ आपको ददरेवा गांव की लाइव अपडेट, देख सकते हो आप। सुबह सुबह का टाइम है, अभी सूर्य और दोस्तों आपको dadreva gaon में अंदर की ओर लेके चलते हैं, जहाँ पे मार्केट है, कुछ बाज़ार भी लगते हैं यहाँ पे और कुछ दुकानें हैं, छोटी बड़ी दुकानें सब दिखाएंगे। देख सकते हो आप यहाँ पे सामने पेंट की दुकान ददरेवा गांव में आपको दिखा रहा हूँ। जो नाली जो बीचों बीच है, कुछ जगह पर नाली साइडों में होती है, मगर यहाँ पे नाली जो बीचों बीच दे रखी है, देख सकते हो आप। Rajasthan में पड़ता है ये ददरेवा गांव, यही पूरा राज-, Rajasthan का एरिया है। यहाँ पे सब रेत ही रेत है। और देख सकते हो मार्केट, छोटी सी मार्केट है यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ ददरेवा गांव में। तो दोस्तों ये दृश्य कैसा लग रहा है आपको कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताना। बाबा जाहरवीर का जन्म स्थल यानी कि बाबा जाहरवीर गुरु गोरखनाथ द्वारा जो तपस्या करी थी बाबा जाहरवीर ने, उनकी माँ को जो वरदान दिया था ददरेवा गांव में दिया था। और यही इन्हीं गलियों में खेले हैं बाबा जाहरवीर ददरेवा गांव में। आपको दिखा रहा हूँ मैं ददरेवा गांव की छोटी छोटी गली, बड़ी बड़ी रास्ते सभी दिखाए मैंने आपको। वीडियो कैसी लगी लाइक और कमेंट करते रहें। चैनल पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर लास्ट करते हैं, इस ब्लॉग को। अब मिलते हैं अब से अगले ब्लॉग में। कोई और जानकारी चाहिए तो आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हो आप। जय बाबा गुरु गोरखनाथ।